पनोर्म कुरूप जो सोचता है वो करता है कि अब की बार किसकी सरकार हमें बनाना है मनी मन लोगों ने ठान लिया है कि अब की बार बहुत कुछ बदल देंगे या फिर बहुत कुछ नया करेंगे या जिन्होंने अच्छा काम किया है हमारे छेत्र में उन सब को एक बाप फिर से मौका दिया जाएगा अलग-अलग टीवी चैनलों में बड़े-बड़े शर्वे हो रहे हैं आज तक इंडिया टीवी, एंडी टीवी इन तमाम जो टीवी चैनल के सर्वे हैं इन सर्वों में भारत लाइब का भी एक नाम है क्योंकि भारत लाइब लगतार सर्वे कर रहा है और अभी से नहीं, पिछले कई महीनों से भारत लाइब की टीम अलग-अलग छेतरों में जा रही है घूम रही है और वहां के जनता का मिजाज भापा जा रहा है सुपॉल, सीता मडी, कटिहार और पुर्णिया, सिमानचल, मितलानचल के कई इलाकों में हमारी जो चुनावी यात्रा थी, वो संपन हो चुकी है कई जगहों पर अभी चुनावी यात्रा जारी रहेगी सबसे पहले, जो इंडिया टीवी के कल सर्वे आये थे उस सर्वे में, जो बदलाव और जो सर्वे में जो आंकड़े, खुलासे हुए है उस पर आज विशेश रुप से चर्चा करने के लिए हम मौजूद है महाभारत 2024 भी होगा, उसमें हम बाबा के साथ बैठेंगे और उस पर भी मन्थन होगा देखे, आज 12 लोकसभाच्षेत्र, उत्तर बिहार के लोकसभाच्षेत्र की चर्चा हम करने बैठे हैं इन 12 सीटों पर कौन जीत सकता है, 40 लोकसभा सीटों में कितने सीटों पर एंडिये गडबंदन की जीत हो रही है और क्या इंडिया गडबंदन का खाता इस बार खुलेगा की नहीं खुलेगा इस पर चर्चा करेंगे, एक एक करके सबसे पहले 12 जो सीट है उत्तर बिहार के इन 12 सीटों में अगर बादचित की जाए तो वालमी की नगर, पस्चिम चंपारण, पुर्वी चंपारण, शिवहर, सीता मडी, मुझपरपूर, वैशाली, हाजिपूर, सारण, सिवान, महराजगन और गुपाल गंजे सबसे पहले हम चर्चा करने जा रहे हैं वालमी की नगर की जिया, वालमी की नगर की हम चर्चा करेंगे, वालमी की नगर में आप सब को पता है कि क्या परिस्थितियां है, वालमी की नगर में कौन जीतने को लिए, कौन जो है वो दावेदारी पेश कर रहा है, किसका सीट ह बालमी की नगर एंडिये गडबंदन ने पिछली बार 2019 के अगर बात चित की जाए तो 2019 लोकसभा चुनाव के दर्मियान बालमी की नगर ने बालमी की नगर में बीजे पीने बैदनात प्रसाद महतो को जो है वो दिया था टिकट और वहां से वो जीत के आये थे जनता दल युनाइटेड से हैं और इन्होंने लगभग 6 लाख के करीब में वोट इनको मिला है और 6 लाख से ये जीते हैं और शास्वत के दार निकरतम प्रतिदंदू इनके रहे थे और कॉंग्रेस के और इनको भी वोट 2 लाख के करीब मिला था हार का अंतर 3 लाख के करीब था 62 फीजदी वोट इनको मिले थे अगर इस जगह पर बातचित की जाए तो पूरुस मतदाता लगभग 8 लाख के करीब है महिला मतदाता 7 लाख के करीब है और कुल मतदाताओं के अगर बातचित की जाए तो लगभग 16,65,502 है यानि कि इस ब भारते जनता पार्टी के seat जो है वो मिलेगा अब इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि क्या जो पिछले बार repeat हुए थे वह इस बार repeat होंगे या फिर किसे किनी नए को मौका मिलेगा क्योंकि पिछली बार तो जदियू की seat जो है इनको मिली थी और इस बार क्या जदियू फिर स ये seat भारते जनता पार्टी से मांगती हुए दिखेगी चलिए दूसरे नंबर पर बातचित करें पश्यम चंपारण की तो पश्यम चंपारण का डाटा पहले जान लेते हैं 2019 के चुनाव में संजेज जैस्वाल जो भारते जनता पार्टी के पुर्व में प्रदेश अध्यक्षबी रह चुके हैं और वरतमान में पश्यम चंपारण से ये सांसद हैं इनको वोट 6 लाक मिले थे और इनके जो निकरतम प्रतिद्वन्दी थे ब्रजेश कुमार कुश राष्टी लोकसमता पार्टी यारे रल्स पी से थे और इस बार उपेंद्र कुश्वाहा थे ये सीट मांगने के लिए परेशान है कि पश्यम चंपारण की सीट हमें दे दी जाए अगर वोट बातचित की जाए वोटों का अंतर बातचित की जाए तो दो लाग के अंतर से जो बरजेश कुमार कुश्वाहा थे उनकी हार हुई थी तीन लाग के करीब जो इनको वोड था बरजेश कुमार कुश्वाहा को वो मिला था इस सीट पर भी उपेंदर कुश्वाहा की दावेदारी है उपेंदर कुश्वाहा चाहते हैं कि ये सीट हमें मिले हाला के NDA गडबंदन में क्या कुछ फैसला हुआ है इस पर अभी चर्चा होना बाकी है तो क्या उपेंदर कुस्वहा को ये सीट मिलेगा या फिर ये सीट जो है वो बचता हुआ दिख रहा है भारती जनता पार्टी के लिए लेकिन जो सर्वे आया है इसमें बीजे पीक की बड़ी जीत होती हुए दिख रही है यानि कि इन सीटों में वालमिकी नगर पश्यम चमपारण में बड़ी जीत भारती जनता पार्टी की होती हुए दिख रही है अब बात करते हैं पुर्वी चमपारण की तो पुर्वी चमपारण में राधा मोहन से ये असमश टूप स मिले थे और यहां पर भी RLSP के इनके प्रतिद्वेंदी थे जिनका नाम था अकास कुमार सेंग और अकास कुमार को जो वोट मिले थे वो दो लाग के करीम मिला था हार का अंतर भी लगभग इतना ही था 293,648 था वोट 7% इनको मिले थे 60% साथ मत समझ लिजेगा 60% वोट इनको मिले थे तो ये भी एसमस्टूप से दिख रहा है कि इस बार भी कहीं न कहीं ये सीट जो है वो भारती जनता पार्टी को मिलता हुआ दिख रहा है अब बात करते हैं शिवहर की जहां शिवहर भी काफ एक बाप फिर से बात्चित करें रमा देवी की तो रमा देवी पिछली बार जो है वो जीत किया थी लेकिन शिवहर में इस बार जनता दल यूनाइटेड की चर्चा चल रही है आप सब को पता है कि शिवहर लोकसवाजशेत्र में जो आनंद मोहन है उनको जद्यू के आनंद मोहन को जेल से निकलवाया था जिस बज़ा से यह चर्चाएं चल रही है कि आनंद मोहन एक बाप फिर से आ सकते हैं अब आनंद मोहन होंगे कि उनकी पतनी होगी लवली आनंद या फिर उनके बेटे चेतन आनंद जो पाला उन्होंने फ्लोर टेस्ट के दिन बदल ता इस पर भी चर्चाएं चल रही हैं हलाकि सर्वे में आया है कि यह जो है वह एंडिय गडबंदन में जाएगा जडियू को यह सीट जाता है यह भारती जनता पाटी यह सीट जो है वह बचा कर रखती है इस पर काफी जादा चर्चा का भी विशय बना हुआ है अब आगे परते हैं सीटा मड़ी की सीट जो सबसे होट सीट बिहार में बनी हुई थी दिल्ली में भी सीटा मड़ी सीट को लेकर काफी जादा चर्चाएं थी सुनिल कुमार पिंटू जनता दल्यूनाइटेज से पिछली बार काफी दोहा पाती मची थी सीट को लेकर अंतता जो है वो एंडिये गडबंदन की जीत होती हुई दिख रही है लेकिन यहां पर भी मामला फसा हुआ है सीता मड़ी सीट को लेकर आप सब को पता है कि बिहार बिदान परिशत के जो अध्यक्ष हैं अगर बादचीत की जाए उनकी दिवेशन ठाकुर की तो वो अपना टिकट फाइनल स्वतह करवा चुके हैं नितीज कुमार से हाला कि नितीज कुमार ने अभी तक कोई बयान नहीं दिया है कोई अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है सीता मड़ी सीट पर एक और दिल्चस्प बात यह है कि माधव आनन यानि उपेंद्र कुश्वाह के जो आरेलम पार्टी है वो भी दावेदारी कर रहे हैं हमारे संपादक भी आपको बता रहे हैं कि सीता मड़ी सीट पर कितनी ज्या अद्रा धक्ष है वो हुँ इसंट की रेश में है लेकिन सर्वे में यह रहे कि सीट भी इस बार इंड़ी गडबंधन में ही जाएगा सीटा मड़ी सीट को ले कर काफी मतन भी हुआ था कौन जीतेगा किसको लेकर चर्चा चल रही है ये भी कहीं न कहीं चर्चा का विशा है, बहस का विशा है, अब बात करते हैं मुझपर पूर सीट की, मुझपर पूर सीट आप सबको पता है कि भारते जनता पार्टी किसी भी कीमत पर छोड़ेगी नहीं, भारते जनता पार्टी से एक बाप फिर से ये जीत होता हुआ दिक पनजार और जो अजयनी साथ थे इनको वोट मिला था 6,66,000 यानि कि इस बार अगर मुकेश सहनी आते हैं तो शायद यह सीट उनको मिलेगी हाला कि भारते जंता पार्टी इतना बड़ा रिस्क लेना नहीं चाहेगी देखते हैं अभी आने वाले वक्त में टिकट का जो होगा अगर विकास सिल इंसान पार्टी एक बाफिर से एंडिये गडबंदन के साथ आएगी जो कि अभी तक कोई चर्चा नहीं चल रहा है लगतार मुकेश सहनी बयान दे रहे हैं उलट यानि एंडिये गडबंदन से उलट बयान बाजी उनकी चल रही है तो ऐसे में कोई संभाना नहीं है कि मुकेश सहनी फिर से मुझपर पूर की सीप पर आहीं जाए तीसरी तरफ अगर बात्चीत की जाए मुझपर पूर के पाथ अगर चर्चा सबसे ज़्यादा है वैशाली लोग सबाथ छेत्र की वी चर्चा काफी ज़्याद है और वह भी काफी दिल्चस पर मुकाबला यहां पर हो सकता है आप सब को पता है कि वैशाली में जो वीना देवी हैं जो एलजेपी जब पसुपति पारस की पहले सांसत थी और अब देखिए कहीं न कहीं एक बाप फिर से उन्होंने पाला बदल लिया है और इस बार चिराग पासवान के साथ जाती क्योंकि चिराग पासवान को लेकर कि यह कहा जा रहा है कि वैसे लोग जिन्होंने चिराग पासवान को विकट परिस्तिती में साथ नहीं दिया है वैसे लोगों पर चिराग पासवान भरोसा नहीं करेंगे वीना देवी को लेकर काफी ज्यादा चर्चा है वीना देवी के बेटे या फिर उनके किसी करीबी को ये ٹिकट जा सकता है हलाकि चिराक पासवान को निर्धारित करना है अगर उनकी पार्टी को ये टिकट जाएगा तो शायद वीना देवी रिपीट नहीं होगी उनके जगई पे कोई और रिपीट हो सकता है रगवन्स प्रसाब सिंग ये आर जडी से हैं इनके प्रतिद्वन्दी थे पिछली बार तो कहीं न कहीं वीना देवी को लेकर के भी चर्चा है लेकिन ये भी जो सीट है वो सर्वे रिपोर्ट में आ रहा है कि एंडिय गडबंदन के तरफ ही जा रहा है अब बात करते हैं हम वैशाली के बाद हाजीपूर की जिहां हाजीपूर की सीट जो काफी चर्चित सीट है और काफी बिवाद जो हाजीपूर सीट को लेकर के हो रहा है कि हाजीपूर सीट पर चाचा पसुपती पारस क्या करेंगे यह सीट छोडेंगे कि नहीं छोडेंगे हलाकि चिराग पासवान पर यह कहते हैं कि सीट हमारा फाइनल हो चुका है हलाकि चिराग पासवान के तरब से अभी तक मतलब officially कोई नहीं आया है उनके लोग कहते हैं कि चिराग तो 400 लोग सबा सीट पर तयारी कर रहे है पसुपती पारस इस बार हलाकि सर्वे में आ रहे है कि एंडिये गड़बंदन ही यह जीतेगा लेकिन चिराग पासवान की पार्टी को जाता है या फिर पसुपती पारस रिपीट होंगे इस पर काफी ज़्यादा चर्चा का विशय है इनके परतिद्वन्दी शिव चंदर राम थे राष्टी जनता दल से हाला कि ये भी सर्वे किया जा रहा है अगर भारत लाइब के अगर सर्वे आप देखेंगे अपिनियन पोल अपर जाकर कि आप भी अपनी राय दे सकते हैं अपिनियन पोल में देखेंगे तो चिराग पास्वान के नाम पर लोग सबसे ज़्यादा मुहर लगा रहा है चिराग पास्वान पर जो है वो काफी भरोसा हाज़िपुर की जनता जता रही हाला की ये NDA गण बंधन में भारती जनता पार्टी को निरधानित करना है कि किसे हम सीट देंगे तो हाज़िपुर की सीट भी NDA गढ बंधन के तरब जा रहा है अब बात आती है सारन की जहां सारन लोक सवाच्षेत्र जिन पर राजीव परताप रूडी है ये भी सीट हाला कि जाएगा NDA गडबंदन को ही लेकिन सारण सीट पर राजीव परताप रूडी रिपीट होंगे के नहीं ये भी बहस का भी सह है क्योंकि राजीव परताप परूडी से नरेंदर मोदी काफी नाराज चल रहे हैं, पार्टी की गति विडियो में राजीव परताप परूडी सामिल नहीं होते हैं, उनको एक बहुत बड़ा योजना दिया गया था, बहुत बड़ी जिम्मदारी दी गई थी, जो प्रधान मं किसी सांसत पर है, तो वो है राजीव परताप परूडी, हाला कि ये टिकट बीजेपी को ही जाएगा, लेकिन यहाँ पर कोई चौकाने वाला नाम हो सकता है, कई लोग इस सारण लोगसवाच्षेतर पर अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं, इसमें बहुतों के नाम आ र सकता है, उनसके पास हम जुड़ाएंगे, बातचित करेंगे, तो ये भी बीजेपी के पास जाता हुगा दिख रहा है, अब बात करते हैं सिवान लोगसवाच्षेतर की, जिया, सिवान में थोड़ा सा लोगों को डर लग रहा है, कि सिवान में क्या होगा, कविता सिंग ज सिवान की जनता में सबसे ज़्यादा नराजगी भी है, कई जगों पर वो बुलाने पर भी नहीं जाती है, सिवान में ज्यों कि त्यों स्थितियां बनी रहती है, शहर में वैसे ही जाम रहता है, नाले पर वैसे ही गंदगी रहती है, यतना ही नहीं आपको ये भी बता दे कि कई जगों पर पूल पुलिया को लेकर के भी समस्याएं रहती हैं सीवान लोकसवा छेत्र में यानि कि सीवान में ये एक्टिव नहीं है कविता सिंग हाला कि सांसद तो कविता सिंग है लेकिन सारा इनका कारभार जो है उनके पती अजय सिंग देखते हैं और अजय सिंग क लड़ेंगे हाला कि निर्दलिया लड़ते हैं या फिर भारती जिनता पार्टी फिर से भरोसा जताएगी क्योंकि वहां पर में भेद नहीं पाएं तो इतना समझ लिजे कि यह टिकर जो है वो कहीं न कहीं इंडिया गडबंधन महागडबंधन जीत सकती देखिए कहा यह जा रहा है इंडिया टेवी के सर्वे में एक बात कहीं जा रही थी कि हेना सहाब जो है वो यहां से आरजेडी के टिकर से जीत पाएंगे यह संभव लग रहा है क्योंकि हेना सहाब आरजेडी से अब रिस्ता और नाता जो है अपना धिवान कर रहे हैं कि RJD के टिकट से हमें मिले यानि हमें मौका मिले उमिद्वारी भर सकते हैं तो अवद ब्यारी चौधरी को देंगे लालु परसाद यादो जो स्पीकर भी रह चुके हैं पुरुव में कि हेना सहाब को देंगे देखें टिकट का बटवारा इस बार यादों से हैं तो ऐसे में यह आरजेडी को टिकट हैना साथ से नहीं मिलेगा इतना अपते मानिए यहां पर अवद भीहरी चौधी उतर सकते हैं या फिर हेना साहब को यह चर्चा की जा रही है कि लजेपी आर यानि चिराग पासवान की पार्टी जो है उससे टिकट दे करक कि वो एंडिये गडबंधन से हेना साहब को लड़वाया जाए इस रेस में बीजेपी के मंगल पांडे भी हैं वो स्वास्त मंत्री पूर्व में रह चुके हैं इनकी भी चर्चा चल रही है हाला कि क्या कुछ होता है मंगल पांडे अगर क्या वाकई में MI समिकरण में कविता सिंग को दिया जाएगा तो तय मानिये कि वापस से कविता सिंग रिपीट नहीं होंगी एंडिये गडबंधन के तरफ से यहां पर एंडिये गडबंधन को करारी हार मिल सकती है अगर टिकट किसी अच्छे वैक्ति को या फिर किसी ऐसे वैक्ति को दिया जा सकता है जो वहां का समिकरण, वो समिकरण में, राजद के समिकरण को भेद पाए, तो सायद ये टिकट BJP के पास आ सकते है, हलाकि सर्वे में तो इस सिवान लोगसबा छेतर जो है, इंडिया गडबंधन के पास जा रहा था, लेकिन हमारा ये मानना है, कि यहाँ पर सब कुछ डिपे सिवाल को आप सब को पता होगा कैसे उनको, पुलीसी या डंडा का सामना करना पड़ा था, सर फट गया था उनका, उस सर फटे, जो सर जिस तरीके से फटा था, उसका वीडियो जो है, वो सोशल मेडिया पर वाइरल हुआ था, जिस तरीके से तेजश्य यादों की नीतियो सिग्रिवाल पर अंधाधून जो नितिश कुमार की पुलीस थी, वो तबर तोड उन पर लाठिया बरसा रही थी, चर्चा तो यह था कि महाराजगन लोगसवाद छेत्र से शायद जनारधन सिंग सिग्रिवाल का टिकट कर जाएगा, लेकिन ऐसा लग रहा है कि टिकट उन पर खड़ा होगा, इसकी भी चर्चा काफी तेज है, कई लोग रेस में हैं, कई लोगों के नाम के चर्चाएं हो रही है, कई डॉक्टर के नाम के भी चर्चा हो रही है, कई डॉक्टर भी आ सकते हैं, हलाकि देखते हैं, क्या कुछ होता है, इस पर हमारी निगाह रहेंग कुमार सुमन और ये रिजर्ब सीट है तो इस वज़ा से कई ना कई मुझे लगता है कि ये भी इस बार भी उनको मिलेगा और वहां से वो जीतेंगे इस बार लोग सबाच सीट है उत्तर बिहार के जिस पर हमने आपको सर्वे करके बताया कि क्या कुछ संभावनाय बन सकती है कौन जीत सकता है कौन हार सकता है लेकिन ये चर्चा अभी यहीं समाप्त नहीं हो रहे ये दर्श को और भी चर्चाएं जारी रहेंगी अगर देखिए कुछ नामों को लेकर के अगर आपके मन में भी हो या फिर उस लोग सबाच शेत्र में ऐसा लग रहा है कि वह कंडिडेट खड़ा हो सकते हैं चुनाओ के रेस में तो कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा उस ख़बर पर विशलेशन हम अपने संपादक नमन मिश्रा सर या फिर विज़ मिश्रा बावा के साथ करवाएंगे और फिर वहां से सुरू हो जाएगा मन्थन बारालोग सबाच सीटो पर उत्तर बिहार के हमने सर्वे करके बताया इंडिया टीवी के सर्वे से जोड़ते हुए फिलाल इस कबर में इतना आई लेकिन ऐसे ही सर्वे अभी जारी रहेंगे सिमान चलके मिथलान चलके और जो मगद का छेतर है वहां के भी तमाम सीटों पर विश्रेशन हम करते रहेंगे फिलाल अभी के लिए इतना ही देखते ही भारत लाए धन्यवाद पनोर्मा क्रोप जो सोचता है वो करता है अगर वीडियो पसंद आई अरुआ बिह ख़बर रहा मुफ्त में मिल जाई अगर रहा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद